हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं kalakand, बहुत ही आसान रेसिपी के साथ। तो आइए जानते हैं kalakand बनाने की रेसिपी। तो दोस्तों, kalakand बनाने के लिए मैंने यह 1.5 कप पनीर लिया है। इसे मैंने ग्रेट करके रखा है। यह 1.5 कप है, 1.5 बाउल है। और यह आधा बाउल मैंने शक्कर ली है। आप चाहे तो पौना बाउल भी ले सकते हैं। इसे हम एक कढ़ाई में डाल देंगे। ध्यान रखो, कढ़ाई को गैस पर नहीं चढ़ाना है। यह शक्कर और पनीर मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप मलाई। यह आधा बाउल घर की मलाई है, इसे भी हम अब अपने कढ़ाई में डाल देते हैं। यह मैंने मलाई भी डाल दी है। हम इन सबको मिक्स करते रहेंगे ताकि गुठली ना पड़े। अब हम इसमें डालेंगे 1 बाउल मिल्क पाउडर। यह देखिए, यह 1 कप, इसे 1 कप कह लीजिए या 1 बाउल कह लीजिए, मैंने इसी का माप बना के रखा है। अब हम इसमें डालेंगे 1 बाउल मिल्क पाउडर। तो दोस्तों, kalakand बनाने के लिए मैंने यह 1.5 कप पनीर लिया है। इसे मैंने ग्रेट करके रखा है। यह 1.5 कप है, 1.5 बाउल है। और यह आधा बाउल मैंने शक्कर ली है। आप चाहे तो पौना बाउल भी ले सकते हैं। इसे हम एक कढ़ाई में डाल देंगे। ध्यान रखो, कढ़ाई को गैस पर नहीं चढ़ाना है। यह शक्कर और पनीर मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप मलाई। हमने सभी चीज़ों को इसमें डाल दिया है, शक्कर, मिल्क पाउडर, मलाई और पनीर। अब हम इसे गैस पर रखने से पहले अच्छे से 10 मिनट तक मिलाएंगे। जब यह अच्छे से मिल जाएगा तभी हम इसे गैस पर रखेंगे। यह देखिए, यह मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसे 2 मिनट और मिलाएंगे। यह हमारा मिश्रण अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा दूध डालूंगी।
एकदम थोड़ा सा दूध डालना है, क्वार्टर कप मतलब पाव कप, और फिर से इसे अच्छे से मिक्स करना है। दूध डालने से थोड़ा लूज हो गया है। अब हम इसे गैस पे रखेंगे। Slow to medium, fast gas पर बिल्कुल भी नहीं रखना है। लगातार चलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ मत देना, नहीं तो चिपक जाएगा। ओके, तो अब मैं इसे गैस पे रख रही हूँ। यह मैंने गैस पे रख दिया है। अब हमें इसे लगातार मिलाते रहना है जब तक कि यह थिक कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। मैं आपको थोड़े थोड़े टाइम में दिखाती रहूँगी इसके स्टेप्स। पहले यह लूज हो जाएगा और बाद में यह टाइट होएगा। कम से कम 10 मिनट तो लगेगी इसको मिलाते हुए। मैं 5 मिनट बाद में आपको फिर से दिखाती हूँ। लो टू मीडियम गैस रखना है, ध्यान रखें। 5 मिनट तो हो गई है, अभी भी ये लूज ही है, इसको थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि हम इसे फास्ट गैस पर नहीं रख सकते। स्लो टू मीडियम गैस रखना है, नहीं तो इसका कलर भी ख़राब हो जाएगा और ये चिपक भी जाएगा। जब तक हमारा kalakand बन रहा है तब तक मैंने यह पिस्ता काट लिया है और ये थोड़ी सी इलायची कूट कर रख ली है। ये 10 से 12 मिनट हो गए हैं। मैंने मीडियम गैस करके रखा है और फटाफट चला रही हूँ। अभी 5 मिनट और लगेगा। जब तक हमारा kalakand हो रहा है तब तक मैंने यह पेन या डब्बा भी ग्रीस करके रख लिया है। ये देखिए, मैंने इसमें पेपर भी लगा दिया है, इसे भी ग्रीस कर दिया है। ये देखिए, अभी यह फटाफट गाढ़ा होने में लगा है। जब ये अच्छे से कढ़ाई छोड़ने लग जाएगा ना, तब हम इसे बंद कर देंगे।
ये देखिए, ये हमारा kalakand का मिक्सचर तैयार हो गया है। ज़्यादा इसे टाइट नहीं करना है, नहीं तो kalakand भी टाइट बनेगा और kalakand तो होता है सॉफ्ट, इसलिए हमें अभी गैस बंद करना है। और अब हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। थोड़ा सा मैं रख लेती हूँ ऊपर डालने के लिए। 2 घंटे हो गए हैं और यह मिठाई पूरी तरह से तैयार हो गई है। हम इसे अब दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे। यह मैंने पूरा का पूरा पेपर के साथ में यह मिठाई ट्रे में निकाल ली है। अब हम इसे पीसेस में काट के निकाल लेंगे। यह देखिए, मैंने चाकू से निशान कर लिया है अच्छे से। अब हम इसे पीसेस में काट लेंगे। ये हमने kalakand के पीसेस काट लिए हैं। आप कोई भी शेप में काट सकते हैं, लंबे में, चौरस में, कैसे भी। हमारी kalakand की मिठाई तैयार है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Enjoy cooking.